हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। बेटा हम आज के लेक्चर में इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल और टाइप ऑफ रिएक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत बेसिक है ये ऑर्गेनिक Chemistr का, क्योंकि देखो डिटेल में जो ऑर्गेनिक Chemistr आपकी आती है वो हाइड्रोकार्बन से स्टार्ट होती है, जो रिएक्शन वाला पोर्शन है। तो उसको समझने के लिए आपको इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल और टाइप ऑफ रिएक्शन का आइडिया होना चाहिए, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सभी लोगों का स्वागत है। अब मैं आपको बताता हूं इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं, ठीक है। तो नंबर वन हेडिंग लिखेंगे, पेन कॉपी उठा के बैठेंगे, पढ़ने के लिए आए हो, ठीक है। <laughs> चलो इलेक्ट्रोफाइल से शुरू करेंगे। तो कहानी इलेक्ट्रोफाइल से शुरू होती है। इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं, नाम से ही क्लियर है। क्या इलेक्ट्रोफाइल का मतलब बेटा क्या है? इलेक्ट्रो मींस यहां से उठा लो क्या, इलेक्ट्रॉन। क्या उठा लो? इलेक्ट्रॉन। और फाइल का मतलब होता है लविंग। क्या होता है? लविंग। तो इन शॉर्ट मैं ये लिख सकता हूं पहला पॉइंट कि इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीसी। क्या? इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीसीज जो होती हैं वो क्या होती हैं? इलेक्ट्रोफाइल होती हैं। बहुत सिंपल है। इलेक्ट्रॉन लविंग का मतलब क्या है? इलेक्ट्रोफाइल। वाह क्या बात है। सेकंड पॉइंट देखो, अगर इलेक्ट्रॉन लविंग है तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट तो होंगे ही ना, तभी तो इलेक्ट्रॉन चाहिए। इलेक्ट्रॉन से क्या है? इन्हें प्यार है। इलेक्ट्रोफाइल को क्या है? इलेक्ट्रॉन से प्यार है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीसी क्या है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसी भी आप बोल सकते हो। ये क्या होते हैं? इलेक्ट्रोफाइल होते हैं। इसको इलेक्ट्रॉन कौन देता है? इसको इलेक्ट्रॉन देता है बेटा न्यूक्लियोफाइल। अभी आगे आने वाला है ना, न्यूक्लियोफाइल इसको इलेक्ट्रॉन देता है, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं लिखना चाहूं, सपोज मेरे पास है H plus, सबसे सिंपल सा एग्जाम्पल है H plus. हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन है? अगर मैं हाइड्रोजन में पूछूं, बताना, इसमें बताओ कितने इलेक्ट्रॉन है? एक ही है। अगर H प्लस लगा है मतलब आपने उसका जो इलेक्ट्रॉन था बेचारा एक ही तो इलेक्ट्रॉन था, वो भी निकाल लिया, तो क्या बन गया? H प्लस बन गया। तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन आपने निकाल लिया, क्या बन गया? H प्लस बन गया। तो H प्लस के बारे में अगर मैं बात करूं, H प्लस के बारे में अगर मैं बात करूं तो H प्लस क्या है बेटा? इलेक्ट्रोफाइल। क्यों? इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, ठीक है, एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है इसके पास, इलेक्ट्रॉन की कमी है, मतलब ये क्या होगा, इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए है। भाई हाइड्रोजन अपना ड्यूप्लेट पूरा करना चाहता है और अदर एटम अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहते हैं ना, तो हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, मतलब एक तरीके से इलेक्ट्रॉन की कमी है ना, तो क्या बोलोगे आप? इलेक्ट्रोफाइल ही बोलोगे ना, सीधी सी बात है, है ना। तो इस तरीके से अपन पता करते हैं इलेक्ट्रोफाइल के बारे में। अब मैं आपको न्यूक्लियोफाइल की डेफिनेशन लिखवाता हूं, ठीक है। सेकंड देखना जरा ध्यान से।
सेकंड डेफिनेशन, न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं? न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं बेटा? इसको भी आप क्या करो, ब्रेक कर लो। न्यूक्लियोफाइल का मतलब न्यूक्लियो से उठा लो क्या, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस, और फाइल का मतलब क्या होता है, लविंग। तो इसको किससे प्यार है? न्यूक्लियस से प्यार है, मतलब न्यूक्लियोफाइल। तो मैं क्या लिखूँगा, Nucleus loving species, nucleus loving species क्या होती हैं? ये न्यूक्लियोफाइल होती हैं। अच्छा, अगर न्यूक्लियस लविंग है इसका मतलब ये क्या करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन को देने आते हैं। अब ये न्यूक्लियोफाइल क्या क्या हो सकते हैं, बहुत ध्यान से सुनना। जैसे यहां पर क्या था, electron loving species, electron deficient थी। न्यूक्लियोफाइल में अगर हम बात करें तो हम बोलेंगे इलेक्ट्रॉन रिच, ठीक है, क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉन रिच बोलेंगे। लेकिन हर एक इलेक्ट्रॉन रिच नहीं होता है ना, कुछ ऐसे न्यूक्लियोफाइल भी होते हैं जिसमें पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे अल्कीन्स, अल्काइंस, कार्बोनाइल, ये सब क्या हो गए, न्यूक्लियोफाइल। किस वजह से? ये न्यूक्लियोफाइल पाई इलेक्ट्रॉन की वजह से हो गए अल्कीन और अल्काइन। और अगर मैं कार्बोनाइल की बात करूं तो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर होता है, कार्बोनाइल ग्रुप तो जानते हो ना, सी डबल बॉन्ड हो, तो उसमें लोन पेयर का डोनेशन हो जाता है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन रिच आप बोल सकते हो, यूजुअली इलेक्ट्रॉन रिच ऐसा बोलो तो ज्यादा अच्छा है। क्या? यूजुअली इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं ये, लेकिन हर बार इलेक्ट्रॉन रिच नहीं होते। उसी तरीके से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट यूजुअली होते हैं, लेकिन हर बार जरूरी नहीं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो। कुछ ऐसे कंपाउंड भी हैं जो इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करते हैं, भले ही उनके पास इलेक्ट्रॉन की कमी ना हो, ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन्स के पास भरपूर रहते हैं, मतलब आठ इलेक्ट्रॉन पूरे रहेंगे, लेकिन फिर भी इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करेगा। धीमे धीमे सीखेंगे अपन, है ना। तो usually for most of the cases अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, and most of the cases में इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। हमेशा ऐसा नहीं होता, ये भी आप ध्यान रखेंगे। जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं, OH माइनस। क्या ले रहा हूं? OH माइनस, बड़ा सिंपल सा है ना। OH माइनस में अगर मैं बात करूं, ऑक्सीजन ने क्या कर रखा है, इसके साथ एक बॉन्ड बना रखा है, तो दो इलेक्ट्रॉन बेटा ये हो गए, और इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास कितने होते हैं, सिक्स होते हैं, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर, एक दो तीन चार पांच छह, और ये हो गया इसके साथ एक बॉन्ड जो बना उसमें शेयरिंग कर ली, और यहां क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज, ऐसा। तो देखो इसके पास लोन पेयर आ गए। लोन पेयर मतलब इलेक्ट्रॉन रिच बोल सकते हो आप इसको, है ना। तो ये लोन पेयर किसे देगा, इलेक्ट्रोफाइल को देगा। जैसे मैं इन दोनों की रिएक्शन करा देता हूं, किसकी, ध्यान से देखना, H plus है मेरे पास और क्या है मेरे पास, OH माइनस है। क्या है, OH माइनस है। तो क्या होगा, OH माइनस क्या करेगा, H plus को अपने इलेक्ट्रॉन दे देगा, क्या बना लेगा? H2O बना लेगा इस तरीके से। तो ये किसकी तरह काम कर रहा है? इलेक्ट्रोफाइल का बेसिक रिप्रेजेंटेशन E plus होता है और न्यूक्लियोफाइल का बेसिक रिप्रेजेंटेशन Nu माइनस होता है। तो बेटा Nu माइनस ने अपने इलेक्ट्रॉन किसे दे दिए? E प्लस को दे दिए। मतलब क्या करा इसने? अपना लोन पेयर इसे दे दिया, क्या बना लिया? वाटर बना लिया। तो ये न्यूक्लियोफाइल और ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है, ठीक है, ध्यान रखना ये। अब कई लोग इसमें बोलते हैं सर एक बात बताओ, ये OH माइनस है, ये लोन पेयर डोनेट कर रहा है, और लोन पेयर डोनेट करने वाली स्पीसी को क्या बोलते हो? लुईस बेस। और लोन पेयर एक्सेप्टर वाली स्पीसी को क्या बोलते हो? Lewis acid. तो क्या मैं इसको लुईस बेस बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकते हो। क्या मैं इसको लुईस एसिड बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकते हो, क्यों नहीं बोल सकते, है ना। तो इस तरीके से अपन रिप्रेजेंटेशन करते हैं। आगे बढ़े, चलो अगला देखना जरा थर्ड नंबर पे। थर्ड नंबर पे बेटा एमबी फाइल, क्या? एमबी फाइल, ठीक है। एमबी का मतलब आप ऐसे याद रखो बोथ, एमबी मतलब होता है बोथ, और फाइल का मतलब लविंग, मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग भी होते हैं और न्यूक्लियस लविंग भी होते हैं। मतलब इन शॉर्ट अगर लिखें तो इलेक्ट्रोफाइल ऐसा लिख लो, act as electrophile as well as nucleophile, act as electrophile as well as nucleophile, मतलब इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करें और न्यूक्लियोफाइल की तरह भी काम करेंगे। ध्यान से देखेंगे, जैसे, जैसे कार्बोनाइल ग्रुप की अगर मैं बात करूं, ठीक है, ध्यान से देखना, कार्बोनाइल ग्रुप, यहां मैंने आर लगा दिया, यहां एच लगा दिया, थोड़ी देर के लिए एल्डिहाइड ले लिया। आप यहां कीटोन भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो कार्बोनाइल ग्रुप है, या एक काम करो इसको हटा ही दो, एल्डिहाइड कीटोन दोनों ही हो सकते हैं ना। अब ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से, अगर इसका मैं लोन पेयर की बात करूं तो कितने लोन पेयर होंगे? दो होंगे। कैसे? ऑक्सीजन के पास बेटा वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? छह होते हैं। छह में से उसने दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए तो बाकी कितने बचे? चार बचे ना। और कार्बन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होते हैं, उसने अपने चारों इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए, ठीक। अब ध्यान से सुनना, अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल इसके पास आया, अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल इसके पास आया तो ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इसको दे देगा, तो किसकी तरह काम करने लगेगा? न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करने लगेगा। अब आप बोलोगे सर ये तो न्यूट्रल है और आपने तो एनयू पर चार्ज लगा रखा। बेटा रिप्रेजेंटेशन बता रहा हूं, न्यूक्लियोफाइल का रिप्रेजेंटेशन एनयू माइनस होता है, भले ही न्यूट्रल हो, रिप्रेजेंटेशन ऐसा करते हैं अपन, है ना। तो मैंने क्या बोला, अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल आया तो ये अपना लोन पेयर इसको दे देगा, और अगर कोई न्यूक्लियोफाइल आया, अगर कोई न्यूक्लियोफाइल आया तो न्यूक्लियोफाइल अपने इलेक्ट्रॉन किसे देगा? इस कार्बन को इलेक्ट्रॉन दे देगा। कैसे? अब आप बोलोगे सर अभी तो आपने बोला था इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, लेकिन मैंने ये भी बोला था कि जरूरी नहीं है कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो, तो ये वही वाला केस है।
ये कार्बन के पास आठ इलेक्ट्रॉन हैं, कैसे हैं बहुत ध्यान से देखना, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, यहां पे कुछ ना कुछ तो लगा होगा ना एटम या ग्रुप, मतलब इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन भरपूर हैं, लेकिन फिर भी ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है। क्यों कर रहा है बेटा ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम? ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये टूट जाते हैं। मैं इतनी रिएक्शन अलग से यहां बना रहा हूं, कैसे? सी डबल बॉन्ड ओ, जब भी न्यूक्लियोफाइल इसके पास आता है तो ये न्यूक्लियोफाइल इसकी शक्ल देखता है और ये कार्बोनाइल की शक्ल देखता है ना, ये इसको देखता है, ये इसको देखता है, दो लोग देखते हैं ना आमने सामने एक दूसरे को, जानते ही आप है ना। तो ये इसको देख रहा है, ये इसको देख रहा है, जैसे ही ये इसको देखता है कहता है हमें अटैक करना है, तो ये कहता है अच्छा ऐसी बात है, चलो ठीक है हम अपना बॉन्ड इससे तोड़ लेंगे। तो ये क्या करता है, ये अपना, ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है ये कौन रखने लगता है, ये ऑक्सीजन ले जाने लगता है, तो ये न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है। या यूं बोलो कि न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस पर शिफ्ट होने लगते हैं। मतलब ये क्या करता है, जगह क्रिएट करवाता है, इसको जरूरत नहीं है लेकिन न्यूक्लियोफाइल की संतुष्टि के लिए, न्यूक्लियोफाइल को खुश करने के लिए बोलता है आ जाओ, ठीक है। तो ऐसा कहां कहां पर होगा, जहां पर मल्टीपल बॉन्ड्स होंगे, ठीक है। जैसे carbonyl, cyanide, CN group, C triple bond N, वहां भी कार्बन क्या करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर की तरह काम करेगा। जैसे इसको क्या बोलते हो, इसका नाम है बेटा इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। क्या नाम है इसका, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, ठीक है। और इस रिएक्शन में ये किसकी तरह काम कर रहा है, इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम कर रहा है। इस रिएक्शन में ये किसकी तरह काम कर रहा था, इसको मैं यहां से हटा देता हूं, ये किसकी तरह काम कर रहा था, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा था। मतलब कार्बोनाइल के पास में अगर इलेक्ट्रोफाइल आया तो कार्बोनाइल में आपस में बातचीत हो जाएगी, किसकी, कार्बन और ऑक्सीजन की। कार्बन ऑक्सीजन से बोला बेटा तुम ही दे दो, ठीक है, हमारे पास तो लोन पेयर नहीं, तुम ही दे दो, है ना। तो यहां पर ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। और न्यूक्लियोफिलिक सेंटर क्या बोलोगे, ये, ये क्या है, न्यूक्लियोफिलिक सेंटर। जो भी एटम इन्वॉल्व होता है उसको क्या बोलते हैं, या तो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर या न्यूक्लियोफिलिक सेंटर। अगर ये अपना लोन पेयर दे रहा है तो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर, और ये न्यूक्लियस, सॉरी न्यूक्लियोफाइल से इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। बात समझ में आई? बहुत बेसिक सी चीज समझा रहा हूं आपको, है ना, सभी जगह नहीं मिलेगी ये सारी चीजें। देखो जब कभी भी कार्बोनाइल आया तो कार्बोनाइल ने क्या करा, ये दोनों में आपस में बातचीत हो गई, ये इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट हुए, न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है, है ना। तो ये कार्बन क्या हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर। तो अगर ये रिएक्शन मैं लिखूं, देखो अभी हमें डिटेल रिएक्शन की बात नहीं करनी, रिएक्शन जब आएंगी तब हम पढ़ेंगे, अभी बेसिक चीजें समझ रहे हैं ना। न्यूक्लियोफाइल आया तो ये किसकी तरह काम करेगा बेटा, बताओ जल्दी, इलेक्ट्रोफाइल की तरह, ठीक है। और इलेक्ट्रोफाइल आया तो ये किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह। इसी तरीके से और कौन-कौन हो सकता है, आप इसकी जगह कार्बोनाइल की जगह साइनाइड भी ले सकते हो। अदर एग्जांपल लिख देता हूं, अदर एग्जाम्पल अगर आप लो तो आप ले सकते हो cyanide, C triple bond N. Cyanide में क्या है, ये जो नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल आया तो ये किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफिलिक सेंटर की तरह काम करेगा। और अगर कोई न्यूक्लियोफाइल आया तो ये किसकी तरह काम करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर की तरह काम करेगा। इस तरीके से होता है, समझ गए। एम्बीफाइल का मतलब क्या होता है, जो दोनों की तरह बिहेव करे, किसकी तरह, दोनों की तरह बिहेव करे, इलेक्ट्रोफाइल की तरह भी बिहेव करे और न्यूक्लियोफाइल की तरह भी बिहेव करे, ठीक है। तो ये होते हैं एम्बीफाइल्स। समझ गए बात को? एक बार फिर से revision, quick revision. Electron loving species usually electron deficient, है ना, जैसे example H plus. Nucleus loving species usually electron rich, जैसे OH माइनस, एक रिएक्शन करके भी मैंने बता दी। एम्बीफाइल क्या होते हैं, जो इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल दोनों की तरह काम करते हैं, ठीक है। चलें आगे, अब आपको कुछ एग्जांपल बताना है, identify whether the species electrophile और न्यूक्लियोफाइल। क्वेश्चन करोगे ना सब हो जाएगा, अपनी आदत तो जानते हो, क्वेश्चन बहुत कराते हैं। चलो आ जाओ, चलो स्टार्ट करते हैं। OH माइनस की बात करें, देखना O H अभी लिखा था मैंने, एक दो तीन चार पांच छह और सात आठ, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है। और यहां क्या है, नेगेटिव चार्ज, लोन पेयर है। अगर लोन पेयर है तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा, सिंपल सा है। सी एन माइनस देखना, सी ट्रिपल बॉन्ड एन, इसके पास भी लोन पेयर और इसके पास भी लोन पेयर, ध्यान से देखना, नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर और सी एन में कार्बन के पास भी लोन पेयर, ठीक है। तो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन डोनेशन कौन करता है, कार्बन डोनेशन करता है। क्यों करता है, नेगेटिव चार्ज है तो यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, इसलिए सी एन माइनस अगर लिखा है तो कार्बन ही अटैक करेगा। अगर कोई इलेक्ट्रोफाइल इसके पास आया तो बॉन्ड किससे बनाएगा, कार्बन से बनाएगा, मतलब ये किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा, है ना। मैंने डिटेल में समझा दिया आपको, तो सिर्फ ये पता करना था क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है कि न्यूक्लियोफाइल है। तो सी एन माइनस किसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। आप ध्यान से सुनना, कई लोग बोलते हैं सर ये एम्बीफाइल भी बना दो इसको ना, ये सी एन माइनस लिखा है, ध्यान से सुनना, ये सी एन माइनस लिखा है, पीछे मैंने क्या लिखा है, सी एन लिखा है, इसके पास लोन पेयर नहीं, क्यों, यहां पर कोई ग्रुप लगा होगा, चलो यहां आर लगा देते हैं, तो इसको क्या बोलने लगेंगे बेटा, अल्काइल, अल्काइल साइनाइड बोलने लगेंगे। क्या बोलेंगे, अल्काइल साइनाइड बोलने लगेंगे। आईयूपीएसी में जिसको नाइट्राइल बोला करते थे आप, है ना, वही है ये, ठीक है। तो अब यहां नेगेटिव चार्ज नहीं है, तो यहां पर सिर्फ एक ही जगह लोन पेयर है, ध्यान रखना, है ना। यहां पर क्या है, अगले वाले में इधर इधर दोनों जगह लोन पेयर हैं, तो ये लोन पेयर डोनेशन करेगा, ठीक है। आर थ्री सी नेगेटिव, आ जाओ जरा, सी लगा हुआ है, नेगेटिव लगा है, तीन आर लगे हैं, एक दो और तीन, और इसके पास क्या है, लोन पेयर है, क्या है, लोन पेयर है, ठीक है। ऐसा होता है, ये लोन पेयर है तो क्या हो जाएगा, न्यूक्लियोफाइल हो जाएगा, सिंपल सा है, बहुत आसान है, कितना आसान है, है ना। अगला बताओ, पानी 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 पानी, एच टू ओ ऐसा लिख दूं, ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने, छह। देखो एक दो तीन चार पांच छह ये हो गए, लेकिन जब बॉन्ड बनाया तो इसके भी दो शेयरिंग वाले हो गए, तो आठ हो चुके हैं, है ना। तो लोन पेयर है मतलब क्या हो गया, ये न्यूक्लियोफाइल हो गया। इस तरीके से चेक करना है, कितना आसान है भाई, कितना आसान है, और कैसे सिखाऊं, सिंपल है बिल्कुल, है ना। लोन पेयर मिल गया आपको, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। चले आगे, आराम से पॉज करके नोट कर लो, बहुत बढ़िया तरीके से नोट्स बनाओ एकदम झमाझम। चलें आगे, अगला आ जाओ। H plus अभी लिखा था अपन ने, ठीक है। H plus का मतलब क्या है, इसका इलेक्ट्रॉन की कमी है, मतलब इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है। भाई हाइड्रोजन अपना ड्यूप्लेट पूरा करना चाहता है ना, तो एक ऑर्बिटल खाली है, एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है इसके पास, दो तो दे दो कम से कम, है ना। तो ये क्या हो गया बेटा, इलेक्ट्रोफाइल हो गया। हेलोजन पर प्लस लगा है, आप मुझे हेलोजन पर बताओ कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, देखना, एक दो तीन चार पांच छह सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन आपने ये हटा के क्या लगा दिया यहां प्लस, तो अब बताओ कितने इलेक्ट्रॉन बचे, छह बचे, दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, इसका मतलब एक ऑर्बिटल खाली है। यहां मैं ऐसे डिब्बा बना सकता हूं, देखो कितना अच्छा डिब्बा लग रहा है। यहां भी अपन एक डिब्बा बना लो, डिब्बे का मतलब क्या होता है, बॉक्स का मतलब क्या होता है, ऑर्बिटल, वैकेंट ऑर्बिटल। क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल। क्या है, एक बार और, वैकेंट ऑर्बिटल। क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल, ठीक है। एक्स माइनस पे आ जाओ जरा, आना जरा एक्स माइनस पे। एक्स के पास कितने इलेक्ट्रॉन थे, एक दो तीन चार पांच छह और सात, लेकिन नेगेटिव लगा है तो एक इलेक्ट्रॉन और होगा तो हो गए आठ, ठीक है। और जैसे ही इलेक्ट्रॉन आया तो इसके पास नेगेटिव चार्ज भी आ गया, तो अब ये क्या हो गया, अब ये हो गया बेटा न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। इसके बारे में लिख लो, ये क्या था, इलेक्ट्रोफाइल था। बहुत सिंपल है भाई, देख लो अगला आर थ्री एन पे आना जरा, एन आर आर और आर। नाइट्रोजन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, फाइव होते हैं। मैं बार बार वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोल रहा हूं, समझ में आ रहा है कि ये क्या है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन का मतलब आउटर मोस्ट शेल या आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन है, है ना। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है बेटा, सेवन। कितना, सेवन। दो अंदर वाले में, पांच बाहर वाले में, तो पांच हो गए ना आउटर मोस्ट में, है ना। देखना जरा ध्यान से, अगर मैं यहां पर बनाऊं एक दो तीन चार पांच छह, नाइट्रोजन ने तीन इलेक्ट्रॉन शेयर किए, बॉन्ड बनने के बाद दोनों काउंट होते हैं तो छह हो गए, और दो इसके पास पहले से ही होंगे। भाई नाइट्रोजन के पास तो पांच इलेक्ट्रॉन होंगे ना, अरे दादा एक दो तीन चार पांच, ये तो बॉन्ड बनाने के बाद इसके हो जाएंगे, है ना। तो अब देखो जरा लोन पेयर आ गया तो क्या हो गया, ये न्यूक्लियोफाइल। क्या न्यूक्लियोफाइल, ऐसा कितना आसान है, समझ रहे हो बात को क्या कह रहा हूं मैं, बहुत ही सही। चलो आगे बढ़े, कितना अच्छा लिखा, वाह वाह। आगे चलो, इसको पॉज कर लो, नोट कर लो, आगे चल ले, चलो आ जाओ, बहुत है सवाल तो आ जाओ। Are to N H, ध्यान से देखना जरा, मैं ऐसे लिख रहा हूं बेटा एन आर आर एच, यहां क्या है? Lone pair. क्यों क्यों क्यों? देखना, एक दो तीन इलेक्ट्रॉन इसने शेयर कर लिए, पांच थे वैलेंस इलेक्ट्रॉन, मतलब दो इलेक्ट्रॉन बचेंगे लोन पेयर। शेयर करने के बाद ये वाले भी इसके लिए काउंट करने लगेंगे। लोन पेयर मिल गया ना, सीधा आंसर देने का क्या न्यूक्लियोफाइल है सर, दिख रहा है, बहुत बढ़िया। चलो अगला आर प्लस, ध्यान से देखना, ये जो आर प्लस होता है ना, आर प्लस, आर की जगह मैं सी एच थ्री ले लेता हूं समझाने के लिए, है ना, तो यहां मैं एग्जांपल ले रहा हूं सी एच थ्री प्लस, समझना जरा बात को। कार्बन एच एच एच, देखना एक दो तीन, और यहां क्या है? Positive charge. कार्बन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार। अगर प्लस चार्ज लगा है तो एक इलेक्ट्रॉन कम होगा तो तीन होंगे, तीन होंगे तो तीन शेयर हो चुके हैं, ठीक है। अब जब शेयर किए, शेयर करने के बाद कितने इलेक्ट्रॉन काउंट करोगे? छह काउंट करोगे, दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, मतलब एक बॉक्स या एक डिब्बा खाली है। इसका मतलब क्या बोलोगे इसको बेटा? इलेक्ट्रोफाइल बोलोगे। समझे बात को? क्या बात है। बी एफ थ्री में आ जाओ, बी एफ थ्री में आ जाओ, देखना बी एफ एफ एफ, ठीक है, ध्यान से देखो। अच्छा, बोरोन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं? बोरोन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है, ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन फिल करना आपको आता है ना, तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, देखना एक दो और तीन, इसने तीनों इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में इन्वॉल्व कर लिए, तो इसके पास इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे? छह, दो इलेक्ट्रॉन की इसके पास कमी, और इलेक्ट्रॉन की कमी मतलब इलेक्ट्रोफाइल। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत सही। NO2 प्लस में आ जाओ, NO2 प्लस में ध्यान से देखना, N double bond O double bond O और यहां प्लस लगा है। नाइट्रोजन के पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे, उसने अपने चार इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए, एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, और अगर कमी है इसका मतलब एक बॉक्स तो खाली होगा ना। अच्छा, यहां मैंने ये गलत बना दिया, NO2 प्लस है ना, आठ इलेक्ट्रॉन कैसे बना दिए, एक दो ऐसा गया और, और कैसा गया, ऐसा गया, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह, हाँ यहां प्लस है, ठीक, और यहां माइनस आएगा, सही है, चेक कर लो। NO2 प्लस क्लियर है, ये तो NO2 हो जाएगा, फिर कैसा होगा ये, NO2 प्लस लगा है ना, स्ट्रक्चर बना के देख लें, पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, हाँ सही था ना, सही बनाया था पहले, पहले वाले भी उठा लेते हैं, कहां गया, हम्म, इसमें वैकेंट ऑर्बिटल नहीं होगा, आप ध्यान समझना। हम्म, एन पर प्लस, यही वाला सही बनाया था पहले, एन पर प्लस लगा है। अच्छा, एन पर प्लस लगा है तो वो किसके बराबर है, सोच लो। एन पर अगर प्लस लगा है तो वो किसके बराबर है? नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, पाँच। एन प्लस लगा मतलब सी के बराबर हो गया ना। अरे यार लॉजिकली सोचो, नाइट्रोजन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, पाँच हैं। कार्बन के पास कितने हैं, चार हैं। नाइट्रोजन के पास कितने हैं, पाँच हैं, कार्बन चार हैं। इधर प्लस लगाऊँगा तो इसको क्या लिखूँगा, ध्यान से देखना। एन पर प्लस मतलब एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया ना, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन अब चार बचे, तो ये चारों शेयर हो गए। अब आप मुझे बताओ, इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी नहीं है, लेकिन फिर भी ये इलेक्ट्रोफाइल है। किस वजह से, ध्यान से सुनना, ये इलेक्ट्रोफाइल किस वजह से है? अगर कोई न्यूक्लियोफाइल अपना इलेक्ट्रॉन देने यहाँ आएगा तो ये बोलेगा इससे, किससे, ऑक्सीजन से, कि बेटा ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेके भाग जाओ, दूर हो जाओ मेरी नजरों से। ऐसा देखो, ऐसे ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला था, यूजुअली, यूजुअली इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है हमेशा। तो ये जो NO2 plus है ना, ये नाइट्रोजन यहाँ पर जो पाई बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ, ये टूटेगा कब, जब कोई न्यूक्लियोफाइल इसको इलेक्ट्रॉन देने आएगा। बात समझ में आ रही है? वेरी गुड। और बताओ, चलें आगे। R C plus double bond O, आ जाओ बेटा चेक कर लेते हैं, ठीक है। इस पर स्टार लगा लो क्योंकि इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है। अभी जितने भी इलेक्ट्रोफाइल हमने अभी किए हैं सवाल, सबके पास वैकेंट ऑर्बिटल था, ठीक है। अगला देखो जरा, मुझे एक बात बताना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ R C double bond O plus, देखना कार्बन अगर प्लस है तो तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अरे बेटा कार्बन में चार होते हैं तो सी प्लस में कितने हो गए, तीन हो गए ना, तीन हो गए तो इसने कितने इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिए, तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करके छह इलेक्ट्रॉन तक हो सकते हैं मैक्सिमम कोवेलेंट बॉन्ड अगर बनता है तो, है ना। मतलब ओवरऑल एक ऑर्बिटल तो खाली रहेगा ना, क्यों, आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए लुईस के अकॉर्डिंग, इसमें छह हैं जो सी पॉजिटिव है, कार्बोकेटाइन बोलते हैं इसको। तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। यहाँ लिखते जाओ ब्रैकेट में क्या क्या है। ये किसकी तरह बिहेव कर रहा था, इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव कर रहा था। ये किसकी तरह बिहेव करेगा, इलेक्ट्रोफाइल की तरह, मतलब कार्बोकेटाइन है ये। देखो ये जो आ, सी पॉजिटिव लिखा है वैसा ही है ये, है ना। अगला आ जाओ जरा। अच्छा एक बात बताओ, कई लोगों को डाउट, क्या ये जो एन एच टू माइनस है इसमें मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, देखना एन एच एच, ठीक है, यहां नेगेटिव। अब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, ध्यान से करना, चलो करो। नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होंगे बेटा, नाइट्रोजन के पास अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात करें तो फाइव होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन फाइव होते हैं। एन पर नेगेटिव लगा है तो ये ऑक्सीजन जैसा नहीं हो गया, सही बात है ना, एन नेगेटिव मतलब ऑक्सीजन जैसा, तो इसको मैं ऐसा बोल सकता हूँ N negative is equal to O. अरे ऐसे ही समझने के लिए तो क्या हो गया, ये पानी बन गया। पानी क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल, ऐसे सोच लिया करो, है ना। चलो एन नेगेटिव मतलब ओ, ठीक है, मतलब छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए, तो एक दो तीन चार, ठीक है, पांच छह और सात आठ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह हो गए ना। कैसे, नाइट्रोजन के पास नेगेटिव चार्ज है तो एक दो तीन चार पांच छह ये हो गए, और बाकी शेयरिंग करके उसने एट कर लिए, है ना। तो बेटा ये क्या हो गया, ये हो गया बेटा न्यूक्लियोफाइल। क्या हो गया, nucleophile, C two H five O negative. आ जाओ, इसको मैं ओपन करके ऐसे लिख सकता हूं, C H three C H two और ओ नेगेटिव, ऑक्सीजन नेगेटिव। अब ध्यान सुनना, ओ नेगेटिव को क्या बोल सकते हो, एफ बोल सकते हो ना, हाँ वेरी गुड। तो देखो जरा, एक इलेक्ट्रॉन ये हो गया, दो तीन चार पांच छह सात, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए, और शेयर करके आठवां भी ले लिया इसने। ऑक्टेट कंप्लीट। किसकी तरह बिहेव करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा। कितना आसान है, कितने क्वेश्चन करवा रहा हूं अब तो समझ जाओ। एच एस माइनस पे आना जरा, एच एस नेगेटिव, जैसा ओ नेगेटिव वैसा ही एस नेगेटिव, सिमिलर वैसा ही रहेगा, है ना, सिमिलर वैसा ही रहेगा। तो क्या बोलोगे, न्यूक्लियोफाइल बोलोगे ना। कितना आसान है, ठीक है। दिख रहा है ये आरसीओ पॉजिटिव, वेरी नाइस। बात समझ में आई क्या कह रहा हूं मैं, बस ये ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है। NO2 प्लस में वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है, फिर भी इलेक्ट्रोफाइल है। मतलब क्या मैं CO2 को इलेक्ट्रोफाइल बोल सकता हूं? यस। क्यों भाई, N प्लस मतलब C होता है ना, तो CO2 भी सेम इसे बिहेव करेगा, है ना। चलें आगे, वेरी नाइस, पॉज करके नोट कर लेंगे। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ रहे हैं Pankaj sir. Identify electrophilic centre, अब ध्यान से देखना जरा, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर आपको निकालना है। देखो इधर कहीं भी आपको वैकेंट ऑर्बिटल या इलेक्ट्रॉन की कमी महसूस नहीं होगी कहीं भी। देखना मैं बना के बताता हूं ना आपको, बिल्कुल बेसिक से समझते हैं पंकज सर। देखो ऐसा ऐसा और ऐसा, देखना क्या किसी एटम में, ध्यान से देखो, क्या किसी एटम में इलेक्ट्रॉन की कमी है क्या? नहीं है। क्यों? इसके पास भी चार बॉन्ड, इसके पास भी चार बॉन्ड, इसके पास दो बॉन्ड हैं, लेकिन दो लोन पेयर भी तो हैं, मतलब ऑक्टेट सबका कंप्लीट है, हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट कंप्लीट है, कार्बन कार्बन ऑक्सीजन इनका ऑक्टेट कंप्लीट है, और हाइड्रोजन का बेटा ड्यूप्लेट कंप्लीट है, है ना बेटा। चलो बहुत बढ़िया। इसका मतलब इधर आपको नजर नहीं आ रहा है, लेकिन आपसे इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर ढूंढने के लिए बोला है, तो अगर कोई न्यूक्लियोफाइल इसके पास में आएगा तो कहां जाएगा? ये न्यूक्लियोफाइल इसको देखेगा, ये इसको देखेगा, ये इसको देखेगा, ठीक है। कुछ बातें होंगी आपस में और उसके बाद न्यूक्लियोफाइल अटैक कर देगा, और ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है इस बॉन्ड के, ये कौन ले जाएगा? ऑक्सीजन ले जाएगा, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर की बात करूं तो क्या है वो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर? ये है, ठीक है। यहां स्टार लगा देता हूं मैं, ऐसा दिख रहा है स्टार, सितारा, समझ रहे हो? इसमें आ जाना जरा। अगर मैं इसमें बात करूं तो इसमें भी देखो कहीं भी ऑक्टेट इनकम्प्लीट नहीं है, ऑक्टेट सबका कंप्लीट है और हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट कंप्लीट है। देखो इस तरीके से। तो जब कभी भी न्यूक्लियोफाइल इसके पास आएगा, ये इसको देखेगा, ये इसको देखेगा, कुछ बातें होंगी और उसके बाद अटैक हो जाएगा, ठीक है, ऐसे ही होता है ना। चलो बढ़िया है, ऐसा देखो ये दोनों इलेक्ट्रॉन ये ले जाएगा, समझ रहे हो, क्या बात है। सी एच थ्री आई पे आना जरा। अगर सी एच थ्री आई के बारे में बात, अच्छा इसका सेंटर तो बना लो, स्टार लगा लो। इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर क्या है ये? इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर क्या है बेटा? ये है। अगला सी एच थ्री आई, बेटा इधर ध्यान से, कहां जा रहे हो, इधर इधर, ए, इधर आओ। देखो C H three I, C H H H और आई, देखना इसके पास कोई न्यूक्लियोफाइल आएगा, इधर बनाता हूं, कोई न्यूक्लियोफाइल इसके पास आएगा, ये इसको देखेगा, ये इसको देखेगा, कुछ आंखों ही आंखों में इशारा होगा और फिर अटैक हो जाएगा। तो ये अटैक करके ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसको निकाल देगा ऐसे, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर इसको बोलेंगे, ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर है, ठीक है। तो जब भी रिएक्शन होगी तो इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे, ठीक है। तो मैंने स्टार लगा दिया, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर कौन कौन से हैं देख लो, इसमें ये वाला, इसमें ये वाला, इसमें ये वाला, क्या बात है। पॉज करो, नोट करो, नोट करो, पॉज करो, आगे बढ़ेंगे। अब चलते हैं बेटा टाइप ऑफ रिएक्शंस पे, ध्यान से समझना, बहुत बेसिक सी चीज है लेकिन समझ लो। आगे आने वाले टाइम में जब मैं आपको हाइड्रोकार्बन वगैरह पढ़ाऊंगा तो वहां पर मैं आपको बोलूंगा electrophilic addition reaction, free radical substitution reaction, ऐसे बोलूंगा मैं, ना, तो ऐसे ध्यान रखना आप। चलें आगे, एडिशन रिएक्शन की अगर मैं बात करूं, क्या होती है एडिशन रिएक्शन? बहुत सिंपल है। जैसे मान लो मेरे पास एक स्पीसी है ए और दूसरी स्पीसी है बी। ए को बोलते हैं सबस्ट्रेट या रिएक्टेंट, क्या बोलते हैं? सबस्ट्रेट, या आप उसको रिएक्टेंट भी बोल सकते हो। बी क्या है आपका? रिएजेंट। क्या है? रिएजेंट। तो रिएजेंट अगर, ध्यान से सुनना, रिएजेंट अगर ए में ऐड हो जाए, रिएजेंट अगर ए में ऐड हो जाए तो क्या रिएक्शन बोलोगे इसको? एडिशन रिएक्शन। कितना आसान है, इससे आसान क्या है भाई? इधर इधर देखो, इधर अगर ए आपका सबस्ट्रेट या है या रिएक्टेंट है, बी उसमें जुड़ गया, ए से कुछ नहीं निकला, बी जुड़ गया, ए से कुछ नहीं निकला, बस बॉन्ड वगैरह टूटे होंगे, है ना भाई, पुराने बॉन्ड टूटते हैं, नए बॉन्ड बनते हैं, यही तो Chemistr है, है ना। तो बी, बी ए पर अटैक करेगा और जुड़ जाएगा, तो क्या बोलोगे? एडिशन बोलोगे। बहुत सिंपल है। अब ये एडिशन कैसा कैसा हो सकता है, बहुत ध्यान से एग्जांपल समझेंगे इसके, ठीक है। एडिशन रिएक्शन में पहला मैं बता रहा हूं, इलेक्ट्रोफिलिक, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। ध्यान से देखना, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन का मतलब क्या है, नाम से पढ़ो, इलेक्ट्रोफाइल आएगा ऐड होने, समझ रहे हो, तो इलेक्ट्रोफाइल ऐड हो रहा है इसलिए इसका नाम इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। जैसे बहुत आसान है, ध्यान से देखना, मान लो मेरे पास ऐसा लिखा है C H two double bond C H two, ऐसा लिखा है, ठीक है। इसकी रिएक्शन हो रही है किसके साथ, एच बी आर के साथ, ऐसा है, ठीक है। तो होता क्या है इसमें, एच बी आर में बॉन्ड तोड़ लेना जरा, कैसे तोड़ोगे, H plus B R minus, ठीक है। इसमें ऐसे तोड़ोगे, ये माइनस ये प्लस, ठीक है, क्रॉस में जोड़ दो प्लस माइनस को, तो सी एच थ्री, ठीक है, ऐसे जोड़ा, ध्यान से देखना, सी एच टू यहां आएगा और सी एच टू यहां आएगा, ऐसा लिख रहा हूं मैं समझाने के लिए। देखो ये बॉन्ड टूटा, ये बॉन्ड टूटा, ठीक। मैं यहां पर क्या जोड़ूंगा, प्लस लगा है, देखो यहां प्लस लगा है तो माइनस जोड़ दो, और ये यहां प्लस लगा है इधर माइनस को जोड़ दो। तो इसको क्या लिख सकता हूं, इसको अच्छे से लिखोगे तो क्या लिखोगे, C H three C H two B R. क्या हुआ यहां पर बेटा, एच बी आर जुड़ गया, पुराने बॉन्ड टूट गए, नए बॉन्ड बन गए, जुड़ गया, जुड़ गया, इसका मतलब क्या बोलोगे, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब इसमें होता क्या है, आगे हम डिटेल में मैकेनिज्म वगैरह समझेंगे। मैकेनिज्म क्या होती है, बहुत ही सिंपल सी चीज है, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन के प्रोडक्ट फॉर्मेशन को एक्सप्लेन करने की जो मेथड होती है उसको मैकेनिज्म बोलते हैं, है ना। तो वो जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन के लिए सिंपल मेथड्स होते हैं कि भाई ऐसे ऐसे अटैक हुआ होगा, बॉन्ड ऐसे टूटे होंगे, बॉन्ड ऐसे बने होंगे, उसको मैकेनिज्म बोलते हैं। तो आगे जब हम रिएक्शंस पढ़ेंगे ना तो वहां पर मैकेनिज्म डिस्कस करेंगे, है ना। तो उसके अकॉर्डिंग ऐसा होता है कि यहां H plus सबसे पहले इसके पास जाता है। क्यों जाता है? क्योंकि ये क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन। ध्यान सुनना, ये क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो यहां पर मैं स्टार लगा के लिख रहा हूं क्या, alkenes and alkynes, alkynes are nucleophiles, ठीक है, आर क्या, न्यूक्लियोफाइल्स। तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है और H प्लस इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है। तो H प्लस जाता है तो हम एरो ऐसे बनाते हैं इस तरीके से, आता H प्लस ऐसा है ना, एरो ऐसा बनाते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन देने जा रहा है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन इसके पास गए, मतलब बॉन्ड टूटा, इलेक्ट्रॉन यहां आए, ये इसके पास गए, तो H प्लस बेटा इससे जुड़ा, तो अब Br माइनस यहां जुड़ेगा, ठीक है। अब जो पहले गया H प्लस गया, इसलिए इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। एक चीज होती है जिसको बोलते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, आरडीएस। तो आरडीएस के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है कि किस टाइप की रिएक्शन है ना। तो H प्लस अटैक करता है सबसे पहले, ठीक है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं अपन, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। देख लो आराम से, ठीक है, बहुत सिंपल सा है। आगे बढ़े, अल्कीन और अल्काइन क्या होते हैं, न्यूक्लियोफाइल होते हैं, ध्यान रखना। बेंजीन भी न्यूक्लियोफाइल होता है, ठीक है, यहां लिख देता हूं मैं, बेंजीन भी न्यूक्लियोफाइल, क्यों, बेंजीन में भी तो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, ये भी न्यूक्लियोफाइल होता है। समझ गया एडिशन रिएक्शन कौन सी वाली, इलेक्ट्रोफिलिक वाली, ठीक। अब मैं अगली बता रहा हूं, पॉज करके नोट कर लो, ठीक। चलो भैया अगले चलते हैं, कहां थे अपन, हाँ एडिशन पे थे।
ए हो गई, बी वाली देखना। अगली है बेटा न्यूक्लियोफिलिक, क्या? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब कौन आएगा? न्यूक्लियोफाइल आएगा। कौन आएगा? न्यूक्लियोफाइल आएगा बेटा, ध्यान से देखना। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कैसे होगी? जैसे मेरे पास ये कार्बोनाइल कंपाउंड है, ठीक है, इसकी रिएक्शन मैं HCN के साथ करा रहा हूं, ठीक, ध्यान से सुनना। क्या होता है, ये, ये दोनों इलेक्ट्रॉन कहां जाएंगे? इस ऑक्सीजन के पास। यहां क्या आएगा? माइनस, यहां प्लस, और HCN में H plus और CN minus. अब देखो जरा, ये माइनस इस प्लस से, ये माइनस इस प्लस से जोड़ दो, कैसा दिखेगा? C पर क्या आ जाएगा बेटा? CN, और O पर क्या आ जाएगा बेटा? H। तो यहां CN minus पहले जाता है, कौन जाता है? CN minus. क्यों? ये जो है ना, ये, ये इलेक्ट्रॉन रिच वाला जाता है डेफिशिएंट के पास, है ना, मतलब सीधी सी बात है, न्यूक्लियोफाइल से एरो बनाते हैं इलेक्ट्रोफाइल की तरफ, ऐसा अपन बनाते हैं एरो। तो ये नेगेटिव यहां से अटैक करेगा इस पर, ये बॉन्ड टूटेगा, ठीक। तो यहां CN minus जाता है, आरडीएस जिसको मैं बोल रहा हूं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, अभी आपको ज्यादा डिटेल में नहीं समझना, बस मैं बता रहा हूं किसके अकॉर्डिंग डिसाइड होता है, आरडीएस के अकॉर्डिंग डिसाइड करते हैं अपन, है ना। तो इसको क्या बोलोगे? न्यूक्लियोफाइल आ रहा है मतलब जुड़ गया, रिएजेंट जुड़ रहा है, लेकिन पहले कौन आ रहा है? न्यूक्लियोफाइल। तो क्या बोलोगे? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ठीक है, बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, ये हो गई न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अगला देखो जरा, सी वाली फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन, ध्यान से, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन, ठीक है, इनके शॉर्ट फॉर्म भी होते हैं। इसको क्या बोलते हो? देखो इसका नाम है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ईएआर। ये सब आप डिटेल में पढ़ते हो ऑर्गेनिक में, आगे जब जैसे ही चलते हो ना चैप्टर में तो पढ़ते जाते हो डिटेल में। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन नार, उसका नाम था ईयर, ईएआर, इसका है नार, इसका है free radical addition reaction, free radical addition reaction, ठीक है, एफ आर ए आर। तो फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन बेटा कैसे होती, ध्यान से देखना। ये है मेरे पास क्या, ये है मेरे पास C H two double bond C H two, इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं एच बी आर के साथ इन प्रेजेंस ऑफ बेटा परऑक्साइड। अब ये परऑक्साइड क्या होते हैं सर? जैसे एच टू ओ टू जानते हो ना, हाइड्रोजन परऑक्साइड, परऑक्साइड होते हैं, मतलब जिसमें ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड हो, ठीक है, इसको बोलते हैं परऑक्साइड। जैसे R two O two, H two O two, ठीक है, या मैं ऐसे भी लिख सकता हूं और P H C double bond O, इस टाइप का भी, इसको बेंजोइल पेरोक्साइड बोलते हैं, ठीक है। ऐसे पेरोक्साइड आप ले सकते हो यहां पर। अभी आपको, अभी आपको रिएजेंट रटने नहीं है, बस मैं आपको समझाने के लिए रिएजेंट भी ले रहा हूं, है ना। नहीं तो कई लोग क्या है, सीधे रिएक्टेंट लिखते हैं, प्रोडक्ट लिखते हैं, आंसर बता देते हैं। मैं आपको रिएजेंट भी साथ साथ बता रहा हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है। अगर पेरोक्साइड नहीं होता तो ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होती है, अगर पेरोक्साइड आ गया तो ये फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होती है, ठीक है। अभी आपको बेटा मैं फिर से बोल रहा हूं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी, बस टाइप ऑफ रिएक्शन देख लो कैसा, रिएजेंट की टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी आपको, है ना। तो यहां बेटा क्या होता है, ये बॉन्ड बीचों बीच ब्रेक होता है, ध्यान से सुनना, ये बॉन्ड बिल्कुल बीच से ब्रेक होता है ऐसे, और बीच से ब्रेक होता है ये वाला भी। बीच से ब्रेक होने का मतलब क्या है, ये इलेक्ट्रॉन इसके पास वापस चला गया और ये इसके पास वापस चला गया, ये इसका जो शेयरिंग इलेक्ट्रॉन था यहां आ गया, ये यहां आ गया, ठीक है। अब क्या होता है, फ्री रेडिकल बन जाता है, क्यों, एक एक इलेक्ट्रॉन वापस, होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग है ना, होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग है तो एक एक इलेक्ट्रॉन वापस आ गया। ये H, ये वाला जो H है, ठीक है, ध्यान से देखना, ये जो H radical बन गया वो इसके पास, और ये Br radical किसके पास, इसके पास, तो जुड़ रहा है ना बेटा, रिएजेंट जुड़ रहा है किससे, सबस्ट्रेट से, तो CH2Br आ गया और CH2 क्या आ गया, H आ गया, ठीक है। लेकिन टाइप क्या बोल रहे हैं, बन तो यही रहा है CH3 CH2Br, लेकिन पेरोक्साइड के आने से क्या हो जाता है, ये फ्री रेडिकल हो जाता है। पेरोक्साइड अगर नहीं होता, देखो पेरोक्साइड नहीं है तो क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, पेरोक्साइड आ गया तो फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन, ठीक है, मतलब ये फ्री रेडिकल इससे जुड़ रहे हैं, ठीक। आपसे अभी 11th level पर जो टाइप ऑफ रिएक्शन से सवाल पूछेंगे ना वो मैं करवा दूंगा, मैं आपको पूरा समझा रहा हूं अच्छे तरीके से, ठीक है। तो फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन हो गई, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो गई, और ये क्या हो गई, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो गई। ध्यान से सुनना आप बेटा, एक इफेक्ट होता है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, जो कि मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया क्योंकि उसकी जरूरत भी नहीं है, है ना। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट एक चीज होती है, जैसे आपके परमानेंट इफेक्ट क्या क्या होते हैं बताओ जरा मुझे। इंडक्टिव, रेजोनेंस, हाइपर कॉन्जुगेशन क्या है, परमानेंट है। एक होता है टेम्परेरी इफेक्ट, ठीक है। टेम्परेरी इफेक्ट क्या होता है, यहां पर लिख रहा हूं मैं, क्या लिख रहा हूं, टेम्परेरी इफेक्ट। और टेम्परेरी इफेक्ट बेटा क्या होता है, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट। अब ये इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या होता है, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट का मतलब है, बहुत ही सिंपल सी एक लाइन लिखूंगा, ध्यान से देखना, operates when reagent is present. तभी तो टेम्परेरी बोला, ध्यान से सुनना जरा इधर, अगर सिर्फ अल्कीन लिखी है, सिर्फ अल्कीन लिखी है या सिर्फ कार्बोनाइल लिखा है तो कोई इलेक्ट्रोमेरिक नहीं लगना। जब अल्कीन के पास रिएजेंट लाओगे लाइक एचबीआर और कार्बोनाइल के पास रिएजेंट लाओगे लाइक एचसीएन, तभी ये इफेक्ट ऑपरेट होगा। और अल्कीन में जो इफेक्ट, ये, ये, ये वाला अल्कीन में जो इफेक्ट लग रहा है, ये जो बॉन्ड शिफ्ट हो रहा है, इसी बॉन्ड शिफ्टिंग को बोलते हैं इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट। इसका नाम क्या है? इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट। क्या नाम है? इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट नाम है बेटा इसका, ठीक है। इसको क्या बोलते हो? इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट बोलते हो। और इस अल्कीन में जो इफेक्ट लगता है उसको बोलते हैं बेटा प्लस ई, क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक की वजह से हो रहा है ना, प्लस ई लिखते हैं, ठीक है। ये प्लस ई इलेक्ट्रोफाइल वाला ई नहीं है, प्लस इलेक्ट्रोमेरिक है, है ना। यहां देखना जरा, कहां गया, इधर, इधर ये जो शिफ्ट हो रही है, ये इस शिफ्ट का नाम है इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट। ये जो बॉन्ड टूटता है ना, इसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट। और बेटा इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट हो रही है इसमें, और इस इफेक्ट को हम क्या बोलते हैं? माइनस ई, माइनस इलेक्ट्रोमेरिक, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल इसके पास आता है। तो प्लस इलेक्ट्रोमेरिक और माइनस इलेक्ट्रोमेरिक कहां कहां लगता है? अल्कीन में बेटा प्लस ई और कार्बोनाइल में माइनस ई। मतलब इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन ईएआर में प्लस ई होता है और एनएआर में माइनस ई होता है। बहुत सिंपल सी बेसिक सी चीज है, ठीक है। चलें आगे, चलो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख लो। देखो ये वाली सारी कहानी आप समझ गए, इधर आ जाओ। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले से जो मैंने अभी बोले वही लिख दिए। क्या? Substrate and reagent will add to form product is known as addition reaction. Aliphatic pi bond containing compound shows addition reaction, ठीक है। जैसे एग्जांपल मैं लिख रहा था, ठीक है, जैसे अल्कीन हो गया, ये एडिशन रिएक्शन दिखाता है, अल्काइन हो गया, ठीक है, और लिख लो कुछ, कार्बोनाइल हो गया, ठीक, साइनाइड हो गया, ये सब क्या दिखाते हैं? एडिशन रिएक्शन दिखाते हैं, ठीक है। इनमें अगर बात करें, इनमें ये दोनों न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करते हैं तो इसमें इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होती है, और ये दोनों किसकी तरह काम करते हैं? इलेक्ट्रोफाइल की तरह, तो इनमें न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन होती है यूजुअली, ठीक है। समझ गए कहानी? क्लियर है एकदम? चलो नोट कर लो पॉज करके, आगे बढ़े। हम्म, अब चलते बेटा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पर, ठीक है। एक एक करके इनको भी स्टडी करेंगे। पहली इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, या एक काम करता हूं पहले मैं बेसिक रिएक्शन लिख दूं इसकी तो अच्छा लगेगा आपको। जैसे यहां मान लो मैंने कुछ लगा दिया आर, इसके साथ में यहां जो भी ग्रुप होगा वो लीविंग ग्रुप होगा, ठीक है। यहां पर मैंने ले लिया बी, ठीक है, यहां आर की जगह ए लिख लो, ए इसके साथ बॉन्ड बना रखा है लीविंग ग्रुप ने, तो बी क्या करेगा, इससे जुड़ जाएगा, ठीक है, मतलब ये बी इधर आ जाएगा, एल जी निकाल देगा। एल जी का फुल फॉर्म क्या है? लाइफ्स गुड नहीं, <laughs> क्या नाम है इसका? लीविंग ग्रुप। एल जी का फुल फॉर्म लीविंग ग्रुप बोलते हैं हम यहां पे, लीविंग ग्रुप, ठीक है। तो हुआ क्या बेटा, बी आया, क्या आया, बी आया और एलजी गया, तो कोई आया कोई गया, कोई आया कोई गया, क्यों, कोई आया कोई गया, सब्स्टिट्यूशन हुआ ना। अरे भाई बी आया, अरे मेरे भैया इधर देखो, बी आया एलजी गया, कैसे पागल लोग बैठे हो देखो, बी आया एलजी गया, समझ रहे हो, मतलब क्या है ये, सब्स्टिट्यूशन है। बहुत ही बढ़िया। पहले नंबर पर आएँगे इलेक्ट्रोफिलिक, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ध्यान से देखना, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। जैसे मेरे पास ये बेंजीन है, ठीक है, यहां पर मैंने H लगा रखा है, कोई इलेक्ट्रोफाइल इसके पास लाओगे तो ये इलेक्ट्रोफाइल यहां आ जाएगा और इसको निकाल देगा। देखो तो ये बेंजीन यहां पर क्या आ गया, ई आ गया, और क्या निकल गया, H plus निकल गया। ई प्लस आया, H plus निकल गया, ठीक है, ई प्लस आया मतलब ये पॉजिटिवली चार्ज है ना, ई प्लस आया, H plus निकल गया। तो कोई आया और कोई गया, कोई आया कोई गया, सब्स्टिट्यूशन हो गया है ना। ये कौन सी है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, ठीक है। अगला देखो जरा सेकंड नंबर पे, अगले पेज में ऐड कर लेते हैं। ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो गई है ना, ये तो अपनी एडिशन थी। ए हो गया, बी वाला देखना, न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। क्या, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। कैसे, न्यूक्लियोफाइल आएगा वो हटाएगा किसी को, जैसे आर और यहां मैंने एक्स लगा दिया, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल आया तो न्यूक्लियोफाइल आया और ये गया, तो क्या आएगा, आर एन यू प्लस क्या निकलेगा, एक्स माइनस, सिंपल। तो न्यूक्लियोफाइल आया और ये गया, लीविंग ग्रुप है ये, है ना, तो क्या बोलोगे इसको, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। अगला देखो थर्ड वाला, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो गया, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो गया। अच्छा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में आप क्लास ट्वेल्थ में हायर क्लास में पढ़ोगे और भी रिएक्शंस होती हैं, S N one, S N two, S N A, बहुत सारी होती है ना। चलो अगला, अभी तो अपन बेसिक बेसिक पढ़ रहे हैं क्लास 11th के पर्पज से, है ना, जिससे आप एनसीईआरटी वाले सवाल बना लो, ठीक है, एग्जाम में जो छोटे मोटे सवाल आते हैं वो कर लो, ठीक। आगे बढ़ते हैं, C, free radical, free radical substitution reaction, free radical substitution reaction. जैसे मैंने ले लिया यहां पर मीथेन, ध्यान से देखना, मीथेन, ठीक है, यहां मैंने ले लिया Cl2 in presence of sunlight, ठीक है। तो Cl क्या करेगा, H को रिप्लेस कर देगा। कैसे? इस रिएक्शन को लिखने के लिए आप ऐसा लिख सकते हो CH3H और दो क्लोरीन है, ऐसे लिख सकते हैं, और यहां से HCl को निकाल देंगे, देखो, ठीक है। तो क्या आया, CH3Cl और प्लस क्या निकल गया, HCl। तो हुआ क्या, ध्यान से देखना, यहां से एक Cl आया और H गया, H कहां चला गया, दूसरे Cl के साथ HCl बना लिया। तो हुआ क्या, अगर मैं, अगर मैं इसको ऑब्जर्व करूं, ध्यान से देखना, अगर मैं इसको देखूं और इसको देखूं, देखो देखो क्या हुआ, देखो जल्दी देखो, इधर इधर इधर, अगर मैं इसको देखूं और इसको देखूं, क्या हुआ, यहां से H निकल गया, एक Cl आ गया, देखो H कहां चला गया, दूसरे वाले Cl को भाग, भगा ले गया है ना, उसके साथ भाग गया। तो हुआ क्या, H निकला Cl आया, H निकला Cl आया, कोई आया कोई गया, यही तो सब्स्टिट्यूशन है। शॉर्ट फॉर्म लिख लो इनके, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन यहां लिखेंगे ईएसआर, ठीक है। ये सब आप पूरा डिटेल में पढ़ते हो क्लास ट्वेल्थ में, है ना। कुछ रिएक्शन इलेवेंथ में पढ़ोगे, बाकी ट्वेल्थ में पढ़ते हो। Nucleophilic substitution reaction NSR, free radical substitution reaction FRSR, ठीक है, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, है ना। समझ गए कहानी, कितना सिंपल है। चलो आगे बढ़े, चलो भाई अगला बेटा एलिमिनेशन रिएक्शन, ठीक है। एलिमिनेशन में क्या है, बहुत सिंपल है, रिमूवल ऑफ टू एटम और ग्रुप्स, एटम भी निकल सकते हैं और ग्रुप भी निकल सकता है ना। रिमूवल ऑफ टू एटम्स और ग्रुप्स टू फॉर्म अल्कीन्स और alkynes as a product is known as electro, sorry elimination reaction. कहां इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो कर रहे हैं, टू एटम या ग्रुप भी निकल सकते हैं, ठीक है। तो क्या अल्कीन बनेगी अल्काइन बनेगा, भाई बॉन्ड तोड़ोगे तो कुछ तो बॉन्ड बनाओगे ना, तो उसी को एलिमिनेशन बोलते हैं। जैसे यहां पर लिखा है, ये एक मैं एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूं, इससे अल्कोहलिक, एएलसी का मतलब क्या है, अल्कोहलिक केओएच, ठीक है। अल्कोहलिक का मतलब है अल्कोहल के साथ क्या आएगा, केओएच आएगा। अल्कोहलिक केओएच मतलब अल्कोहल के साथ केओएच ले लिया आपने, है ना। तो क्या करना है, देखना, इधर Cl है, यहां पर एक हाइड्रोजन होता है, ये क्या करेंगे, यहां से HCl निकाल देगा। ये रिएजेंट का फंक्शन है ना, ये रिएजेंट क्या करेगा, HCl निकाल देगा। ध्यान से देखना, ये HCl निकला तो ये दोनों बॉन्ड टूटे तो यहां बॉन्ड बनेगा। देखो इस कार्बन और इस क्लोरीन का जो बॉन्ड है ये टूटेगा, इस कार्बन और इस H का ये टूटेगा, HCl निकलेगा, यहां डबल आ जाएगा। तो कैसा दिखेगा बेटा, ऐसा, इस तरीके से। बहुत सिंपल है। हाँ, कॉन्क का मतलब कॉन्सेंट्रेटेड, सी वन सी क्या लिखते हो, जैसे दिल को क्या बोलते हो, डाइल्यूट, दिल को क्या बोलते हो, डाइल्यूट, वैसे ही कॉन्सेंट्रेटेड सी वन सी। ध्यान से देखना, इस कार्बन पर क्या लगा है, OH, इस कार्बन पर क्या लगा है, H। क्या करोगे बेटा, वाटर निकाल दोगे। कौन करवाएगा ये काम, कौन करवाएगा तुमसे ये काम, कौन करवाएगा, कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four. इसका मतलब थोड़ी थोड़ी फीलिंग डेवलप हो रही है रिएक्शन की। क्या रिएजेंट का खेल है पूरा, पूरा खेल किसका है, रिएजेंट का है, है ना। तो यहां से पानी निकला, पानी निकलने के बाद क्या बनेगा, ऐसा बनेगा, यहां डबल आ जाएगा। देखो मतलब ये दो बॉन्ड टूटे, बीच में बॉन्ड बनेगा ना, पुराने बॉन्ड टूटते हैं, नए बॉन्ड बनते हैं, क्या बात है, ठीक है। तो ये कहानी है एलिमिनेशन रिएक्शन की। आगे बढ़े, पॉज करके नोट भी करते जाना ये सब। हम्म, नोट्स बना लो भाई साहब, नोट्स बहुत बेहतरीन बनेंगे, इतने बेहतरीन नोट्स बनाओ कि मजा आ जाए, एकदम सुकून से जी जाएगी जिंदगी आपकी क्लास ट्वेल्थ की, है ना। एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम्स के बारे में बात कर लेते हैं। एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम का मतलब क्या होता है, ठीक है, वो अपन लिख रहे हैं क्या, the variation of energy, the variation of energy with respect to, W R T मतलब with respect to time is called energy profile, is called energy profile. देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं आपको ये सब चीजें क्यों पढ़ा रहा हूं। देखो जो एनसीईआरटी में, ध्यान से सुनना, एनसीईआरटी में जो चैप्टर है उस चैप्टर का नाम है some basic principle and techniques, जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर है ना। अब उसमें उन्होंने एक ही चैप्टर में क्या क्या दे रखा है, आईयूपीएसी, आइसोमेरिज्म जो कि पूरा नहीं दिया है, मतलब उनके हिसाब से जो पैटर्न है वो ऑप्टिकल ट्वेल्थ में देते हैं ना, हमने ऑप्टिकल भी पढ़ा है ना, आईयूपीएसी, आइसोमेरिज्म और जीओसी उन्होंने एक में ही लिख कर दिया है, और purification and qualitative quantitative analysis, ये सारा का सारा उनके हिसाब से एक चैप्टर है, जबकि हमारे हिसाब से ये तीन चैप्टर आते हैं। क्या, एक तो आईयूपीएसी, एक आइसोमेरिज्म और एक जीओसी। मैं अपना पैटर्न बता रहा हूं, आईयूपीएसी, आइसोमेरिज्म और जीओसी, ठीक है। मैंने पूरा का पूरा जो आपकी एनसीईआरटी है आईयूपीएसी आपको कवर कराया, आइसोमेरिज्म कवर कराया, थोड़ा सा एडवांस वर्जन भी कराया ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ठीक है। जीओसी मैंने आपको एडवांस वर्जन के क्वेश्चन कराए जो एनसीईआरटी में यूजुअली नहीं मिलते हैं, वो भी कराए, है ना। अब एनसीईआरटी में एक जगह है इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल का कॉन्सेप्ट, ठीक है, और टाइप ऑफ रिएक्शन का कॉन्सेप्ट। तो आपको क्या करना है, आज का लेक्चर जब खत्म हो जाएगा ना तो एनसीईआरटी के जो इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल वाला पार्ट है एक बार उठा के तो देख लेना, इतना तो भाई कर्म कर दो, ठीक है।
और बैक एक्सरसाइज पे जाना और वहां पर क्या मिलेगा, टाइप ऑफ रिएक्शन के क्वेश्चन मिलेंगे, इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल के क्वेश्चन मिलेंगे, कर लेना, जिंदगी सफल, ठीक है। अब ये जो एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम का है ये एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको ये बता रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि क्ला-, क्लास ट्वेल्थ में ऑर्गेनिक आप मुझसे ही पढ़ोगे, तो ये चीजें बेसिक में समझा दूं तो मुझे आगे क्लास ट्वेल्थ में दिक्कत नहीं आएगी, है ना। चलो भाई, the variation of energy with respect to time is called energy profile. NCERT में नहीं है, थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स है, लेकिन जेई में है, ठीक है, ध्यान रखना। चलो स्टार्ट करते हैं। क्या बोला मैंने? The variation of energy with respect to time is called energy profile, ठीक है, ध्यान से देखना। आप लोगों ने क्वेश्चन देखे होंगे कई सारे, रहते हैं इसके अच्छी बुक्स में, देखना ध्यान से। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। ये मेरे पास क्या है, समझना बात को, है ना। ये मेरे पास क्या है, दो एक्सेस हैं, ये वाई और ये एक्स, सही है, क्या बात है, थोड़ा थोड़ा आता है हमको भी मैथ्स, है ना। ये वाई एक्सेस बोलते हैं इसको, एक्स एक्सेस बोलते हैं। यहां पर लिखता हूं मैं टाइम फॉर रिएक्शन, क्या? टाइम फॉर रिएक्शन, जैसे जैसे रिएक्शन का टाइम आगे बढ़ता है, जिसको हम रिएक्शन कोऑर्डिनेट भी बोलते हैं, ठीक है, रिएक्शन कोऑर्डिनेट भी बोलते हैं, मतलब रिएक्शन में जो इंटरमीडिएट बनते हैं बीचों बीच या रिएक्टेंट प्रोडक्ट बनते हैं, तो उसके हिसाब से अपन आगे बढ़ाते हैं रिएक्शन। इधर मैं क्या लिख रहा हूं, एनर्जी लिख रहा हूं। क्या लिख रहा हूं? एनर्जी लिख रहा हूं। ध्यान से देखना, इन जनरल, ध्यान से सुनना, इन जनरल जो नेचर होता है किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन का, एनर्जी प्रोफाइल का जो नेचर होता है इन जनरल, वो कुछ इस टाइप से होता है, ऐसा, ठीक है, या ऐसा, इस टाइप से होते हैं नेचर, है ना, या ऐसा ऐसा इस टाइप से, या ऐसा ऐसा, मतलब नेचर ऐसे होते हैं, ये ध्यान रखो आप, है ना। अब ध्यान से देखना, मैं एक अपनी तरफ से, अपनी तरफ से एक बना रहा हूं, ध्यान से देखो, ऐसा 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 और ऐसा, इस तरीके से अपनी तरफ से मैंने बना दिया, ठीक है। और अच्छा बनाते हैं, ऐसा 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 ऐसा, एक और अच्छे से, अच्छा लग रहा है, एक बार और बनाएंगे बस, आखिरी बार, ऐसा, हम्म, ऐसा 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 ऐसा, अब अच्छा लग रहा है, ठीक है। चलो, कई लोग कह रहे पहले वाला ज्यादा अच्छा लग रहा था। ध्यान से देखना आप जरा, इधर मैं लिख रहा हूं रिएक्टेंट आर, क्या रिएक्टेंट या सबस्ट्रेट, इधर लिख रहा हूं प्रोडक्ट, ठीक है। ये जो पीक होते हैं, पीक एक दो तीन पीक जो हैं उसको बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट, इसको लिख रहा हूं one, transition state two, transition state three. ये जो ट्रफ हैं ये, ये इनको बोल रहा हूं मैं इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट वन और इंटरमीडिएट टू, ऐसा, ठीक है, समझ रहे हो बात को? या एक काम करो और आसान लिख लो, कैसे, ध्यान से देखना, इधर लिख रहा हूं मैं ए, इधर बी, इधर सी, इधर डी, इधर ई, ऐसे भी लिख सकते हो, है ना। अब यहां पर ये क्या क्या है ध्यान से देखना, ए सी और ई, एस, ए सी ई, एस, पेस का एस है ना, ए सी ई, ए सी ई क्या है? Transition states, transition states number 1 2 3 ऐसा लिख सकते हो ना, ट्रांजिशन स्टेट्स। इसको बोल दूं मैं टी एस वन, इसको बोल दूं मैं टी एस टू और इसको बोल दूं मैं टी एस थ्री। अब ये क्या होता है ध्यान सुनना, ये जो मैंने बनाई क्या होता है। अच्छा पहले मैं पूरा कर दूं फिर समझा देता हूं। B and D, B and D ये होते हैं बेटा इंटरमीडिएट्स। क्या होते हैं? इंटरमीडिएट्स, ठीक है। बी एंड डी क्या? इंटरमीडिएट्स। इसको बोल रहा हूं I one और इसको आई टू। अब ध्यान से सुनना, बहुत ही सिंपल एग्जांपल से समझाऊंगा, बहुत ध्यान से। जैसे अगले पेज पे समझा देता हूं मैं, फिर वापस आ जाऊंगा यहां, ठीक है। जैसे आर एक्स है, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल आया, क्या आया? न्यूक्लियोफाइल आया, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक कर रहा है और ये निकल रहा है, ठीक। तो होता क्या है, न्यूक्लियोफाइल इस आर को अप्रोच करता है और एक्स निकलने लगता है। ध्यान से देखना, बहुत ध्यान समझने की जरूरत है। ये इसको अप्रोच करता है और ये निकलता है। मतलब मैं यहां लिख सकता हूं क्या, यहां बॉन्ड फॉर्मेशन होने वाली है और यहां बॉन्ड ब्रेकिंग होने वाली है। देखो चीजें धीमे धीमे होती हैं, ऐसा नहीं कि फट से सारा काम हो जाए, खड़ाक से, ऐसा नहीं होता है ना, स्लोली स्लोली होता है। जैसे न्यूक्लियोफाइल इसके पास आएगा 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 आएगा, ठीक है, फिर ये बॉन्ड टूटे, जैसे ये देखो, जैसे ही ये अप्रोच करेगा वैसे ये बॉन्ड टूटना चालू हो जाएगा, ये बॉन्ड बन जाएगा, ये टूट जाएगा, ऐसा है। मतलब इस तरीके से बनता है। इसको क्या बोलते हो? ट्रांजिशन स्टेट। और ट्रांजिशन स्टेट के बाद जब न्यूक्लियोफाइल और करीब आता है इसके, तो एक प्रॉपर डिस्टेंस पे बॉन्ड बनता है और ये क्या होता है, निकल जाता है, ठीक है। जो निकलता है उसको लीविंग ग्रुप बोलते हैं, और इसने क्या करा, बॉन्ड बना लिया, ठीक। तो इसको क्या बोलते हो, ट्रांजिशन स्टेट बोलते हो, ठीक है। अब इंटरमीडिएट क्या होते हैं, जैसे यूजुअली आप जानते हो कार्बोकेटाइन, कार्बेनाइन वगैरह, या इंटरमीडिएट को हम एक्सप्लेन कैसे करें, है ना। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं ए से बन रहा है बी और बी से बन रहा है सी, ऐसे ही समझाने के लिए मैंने ले लिया। तो एक रिएक्शन का, ध्यान से देखना, इसको बोला हूं रिएक्शन नंबर वन, एक रिएक्शन का, एक रिएक्शन का ये क्या है, क्या है, प्रोडक्ट है। ध्यान से सुनना, एक रिएक्शन का प्रोडक्ट है और, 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 और दूसरी रिएक्शन का, दूसरी रिएक्शन का रिएक्शन नंबर क्या बेटा, टू, उसका क्या है ये रिएक्टेंट है, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, इंटरमीडिएट। इसका नाम क्या रख देंगे, इंटरमीडिएट, ठीक है, इंटरमीडिएट मतलब एक रिएक्शन का, एक रिएक्शन का जो प्रोडक्ट होता है अगली रिएक्शन के लिए वो रिएक्टेंट की तरह काम करने लगता है, है ना। तो ये होता है इंटरमीडिएट, ठीक। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने के बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है, ठीक है। रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने के बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है। मतलब अगर मैं, अगर मैं इसके लिए बात करूं, किसके लिए, इसके लिए बात करूं, इसकी रिएक्शन लिखूं तो क्या बनेगी देखना। रिएक्टेंट से क्या बनेगा, इंटरमीडिएट बनता है बेटा, बी बनेगा, बी से क्या बनेगा, डी बनेगा, डी से क्या बनेगा, पी बनेगा, ठीक है। और, और बीच में क्या आएगा, इन दोनों के बीच में ट्रांजिशन स्टेट आएगी, इसके और इसके बीच में ट्रांजिशन स्टेट ए आएगी, इसके और इसके बीच में ट्रांजिशन स्टेट सी आएगी, इसके और इसके बीच में ट्रांजिशन स्टेट ई आएगी। ऐसा देखो यही लिखा है, ए सी ई क्या है, ट्रांजिशन स्टेट है, बी और डी क्या है, इंटरमीडिएट है, आर क्या है, रिएक्टेंट, और पी क्या है, प्रोडक्ट। इसको बोलते हैं एनर्जी प्रोफाइल किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन का, है ना। तो देख लो जरा, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप की रिएक्शन है, रिएक्टेंट, प्रोडक्ट, दो इंटरमीडिएट और तीन ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है। इसका मतलब इन शॉर्ट में ये लिख सकता हूं कि ट्रांजिशन स्टेट पता कितनी बनती हैं, intermediate, intermediate plus one, intermediate से हमेशा एक ज्यादा बनती है, इंटरमीडिएट प्लस वन। थोड़ा सा एडवांस वर्जन है, इतना झेल लो, क्योंकि ये कभी ना कभी आपको पढ़ना ही है, तो इलेवेंथ में थोड़ा सा आइडिया ले लो इसका, है ना। ट्वेल्थ क्लास में नहीं तो बहुत परेशान करेंगी ये सारी चीजें बेटा, ध्यान रखना, है ना। तो ये इसलिए मैंने आपको बहुत बेसिक आइडिया दे दिया, बहुत ही ज्यादा बेसिक है। लोग तो क्या सीधे प्रोफाइल ही सम-, मतलब बनाना ही चालू कर देते हैं, पता नहीं चलता क्या चल रहा है ना। तो मैंने आपको बहुत बेसिक से समझा दिया रिएक्शन क्या है, क्या क्या इंटरमीडिएट होते हैं और ट्रांजिशन स्टेट क्या होती है, ठीक है। समझ गए बात को, क्या बात है। अच्छे से इसको नोट कर लो, ये बहुत काम आएगा, ठीक है, ये भाई बहुत काम आएगा, अच्छे से नोट करना है इसे, ठीक। चलें आगे, क्या बात कर रहे हो, चलो ये तो मैंने समझा दिया, प्रैक्टिस कर लेते हैं, चलो आ जाओ। आइडेंटिफाई इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल, ध्यान से देखना, सी एच थ्री रेडिकल के बारे में पूछा गया है आपसे, क्या है देखना, कार्बन है, ठीक है, तीन बॉन्ड बना रखे हैं, एच एच एच, एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन, और एक इसके पास बिंदी, मतलब ये भी तो इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन है। ऑर्बिटल खाली नहीं होगा, क्यों? ऑर्बिटल तो तब खाली होता ना जब इसके पास छह इलेक्ट्रॉन होते, दो इलेक्ट्रॉन की कमी होती। ऑर्बिटल खाली नहीं है लेकिन एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, और इस एक इलेक्ट्रॉन की कमी की वजह से इसको हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोफाइल बोलेंगे, ठीक है। ध्यान रखना, पॉजिटिव चार्ज इसको रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, पॉजिटिव चार्ज तो इलेक्ट्रोफाइल को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ये तो न्यूट्रल है, है ना। यहां आ जाना जरा, इसमें भाई साहब बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, ठीक। पहले इसका नाम सुनो, इसका नाम है डाईहाइड्रोकार्बीन, डाईहाइड्रोकार्बीन। ध्यान से देखना, लोगों को यह लगता है कि सर ये तो लोन पेयर है, लोन पेयर है और ये वैकेंट ऑर्बिटल है, तो ये तो एम्बीफाइल होना चाहिए। नहीं बेटा, ध्यान से सुनना, अगर डेफिशिएंसी है तो पहले वो पूरा करना चाहेगा, उसके बाद डोनेशन करेगा। अगर डेफिशिएंसी है तो देखो जरा यहां कितने इलेक्ट्रॉन हैं, कार्बन एक, दो बॉन्ड, कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, और दो इलेक्ट्रॉन इसके पास हैं, ये वाले बिंदी वाले यहां बना दिए मैंने, छह हो गए, और एक इसके पास बॉक्स खाली है। अगर बॉक्स खाली है तो बेटा क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल होगा। पहले इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा करेगा, लुईस के अकॉर्डिंग ऑक्टेट पूरा करेगा, ठीक है। उसके बाद की कहानी है कि डोनेशन बाद में करेगा, कभी करेगा तो, है ना। पहले ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है तो वो चेक करना है कि भैया ऑक्टेट खाली है, मतलब ऑक्टेट पूरा नहीं है, ऑर्बिटल खाली है, समझ रहे हो? हाँ बहुत बढ़िया। आ जाओ बेटा, बताइए, आइडेंटिफाई टाइप ऑफ रिएक्शन, आराम से बता सकते हो, तसल्ली से बोलो। टाइप ऑफ रिएक्शन बताओ क्या हो रहा है, ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है। देखो यहां इसको देखो, आपको रिएक्शन से मतलब नहीं है, फिर बोल रहा हूं मैं, रिएक्शन तो धीमे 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 पढ़ेंगे ना चैप्टर, भाई पूरी ऑर्गेनिक बची है, रिएक्शन धीमे धीमे करेंगे, याद हो जाएगा आपको, चिंता मत करो, है ना। बस आप टाइप ऑफ रिएक्शन पहचानना सीख लो। देखो कैसे, यहां से सीएल गया और यहां से एक एच निकाल लेता हूं ना, ये एच गया, एचसीएल गायब हुआ तभी तो डबल आया। तो इस रिएक्शन को क्या बोलोगे बेटा, एलिमिनेशन रिएक्शन। क्या बोलोगे, एलिमिनेशन, ठीक है। अगला बोलो, इधर क्या हो रहा है, Br2 इस पर ऐड हो रहा है, Br2 क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। अब आप आगे रिएक्शन पढ़ोगे कि भैया Br2 में सबसे पहले Br प्लस जाता है और Br प्लस जाता है तो ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है। वो आप आ, बात की बात है। आप तो मुझे ये बताओ एडिशन है, सब्स्टिट्यूशन है या एलिमिनेशन, इतना बता दो बस, क्या है ये, एडिशन, एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन। देखो Br2 जुड़ रहा है ना, और जुड़ रहा है तो क्या बोलोगे, एडिशन रिएक्शन। और आगे आप सीख जाओगे कि किस रिएजेंट में क्या जाता है, अभी मैं आपको बता देता हूं, है ना, ये अल्कीन चैप्टर में हम पढ़ेंगे, इसमें जाता है इलेक्ट्रोफाइल, तो क्या बोलोगे, इलेक्ट्रोफिलिक, शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं इसका, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, EAR, ठीक है। धीमे धीमे रिएजेंट से समझ जाओगे आप, तो ये पहचान लो क्या है, ये एडिशन है ना, बस खत्म, ठीक है, समझ गए बात को। और सवाल आपसे करवाता हूं मैं, अभी रुको, कहां जा रहे हो, दो हो गए, इसको नोट कर लो पहले पॉज करके अच्छे से, ठीक है। चलो भाई अगला, अगला सवाल बताना, देखना।
रिएक्शन तो अभी आपको मैं दे देता हूँ, धीमे धीमे आप याद कर लोगे इनको, चैप्टर वाइज चलेंगे। तो बताओ क्या है ये, कौन सी रिएक्शन है? देखो H plus C N minus, जाता कौन है? सी एन माइनस, कार्बोनाइल है, कार्बोनाइल है तो ऐसे टूटेगा, O minus C plus, electronegativity जिसकी ज्यादा होती है उस तरफ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होते हैं, है ना। सी एन माइनस जाता है इसके पास तो क्या है? न्यूक्लियोफिलिक और एडिशन रिएक्शन, एच सी एन जुड़ रहा है ना, एच सी एन जुड़ रहा है ना, बहुत बढ़िया। अगला देखो, इसके बारे में बता सकते हो क्या है ये? बताओ, बहुत आसान है, अब तो बता दोगे। वाटर क्या है बेटा? वाटर ये क्या है? वाटर है न्यूक्लियोफाइल। क्या है ये? न्यूक्लियोफाइल है। ये आ रहा है और बी आर जा रहा है, वाह, वाटर आ रहा है, बी आर जा रहा है। वाटर आया, ओ एच जुड़ा, वाटर का एच निकल गया होगा, बी आर भी उसको ले गया तो एच बी आर बना लिया। मतलब कुछ आ रहा है कुछ जा रहा है, मतलब सब्स्टिट्यूशन क्या है? न्यूक्लियोफिल। तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ऐसे पता करना है आपको, ठीक है। एक और देखो, NO2 plus, चलो शुरू हो जाओ, अब तो बता सकते हो। ये क्या है? इलेक्ट्रोफाइल है। क्या है ये? इलेक्ट्रोफाइल है, बेंजीन है, ठीक है। अच्छा इसका प्रोडक्ट भी तो लिखने दो, अभी आपको थोड़ी पता प्रोडक्ट ये। अब बताओ, यहां से शुरू होगा क्वेश्चन, बताओ। इलेक्ट्रोफाइल आया, NO2 plus आया, H को निकाल दिया, क्यों? यहां पर H भी होगा, क्या बोलोगे? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। कितना सिंपल है, वाह यार। इलेक्ट्रोफाइल आया, H हटा दिया, और करोगे, मजा आ रहा है, चलो और हो जाए। क्वेश्चन तो अपन बहुत सारे कराते हैं, इसको नोट कर लेना पॉज करके, पॉज करो, नोट करो, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला, अगला बताना, बी आर रेडिकल, ठीक है, और एच रेडिकल ऐसा, या एच बी आर ही लिख लो, क्या B R radical H radical, H B R लिख लो, ठीक है। और peroxide R two O two है ना, उस टाइप के जो मैंने लिखाए थे, बताओ जरा। अच्छा अभी प्रोडक्ट तो लिख दूं, अभी आपको रिएक्शन थोड़ी याद है, ऐसा लिखा है, बताओ क्या है ये? परऑक्साइड में क्या होता है एच बी आर के साथ? फ्री रेडिकल, तो free radicals addition reaction, F R A R, free radical addition, जुड़ रहा है ना, ठीक है। और क्या आता है यहां पर परऑक्साइड में? ये बॉन्ड टूटता है रेडिकल रेडिकल, और ये बॉन्ड टूटता है रेडिकल रेडिकल, ऐसा। एक और कर लो, B R two sunlight, ठीक है। सनलाइट में क्या होता है, ये बी आर क्या करता है, इधर से एच को रिप्लेस कर देता है, तो सब्स्टिट्यूशन है। और सनलाइट में ध्यान रखना फ्री रेडिकल होती है हमेशा, बी आर रेडिकल आया, एच रेडिकल निकला, तो बी आर टू क्या करेगा, बी आर रेडिकल देगा और ये क्या निकाल देगा, एच रेडिकल, और वो दूसरे बी आर रेडिकल से जुड़ जाएगा। ये आपको क्या देगा, दो बी आर रेडिकल देगा, एक तो यहां इसको सब्स्टिट्यूट कर देगा और दूसरा बी आर के साथ जुड़ जाएगा, ठीक है। क्या बोलोगे, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। समझ गए ना, ऐसे करना है। एक एनर्जी प्रोफाइल का सवाल हो जाए, पॉज कर लो, नोट कर लो, ठीक है। एनर्जी प्रोफाइल का भी हो ही जाए, एक पड़ा है तो। Question, find total number of intermediates. Intermediates बताना बेटा, है ना, कितने इंटरमीडिएट्स हैं, ठीक है। इधर क्या है, रिएक्शन कोऑर्डिनेट या टाइम फॉर रिएक्शन, और इधर क्या है, एनर्जी, ठीक। कुछ इस तरीके से मैं बना रहा हूं ऐसा। चलो बताओ, टोटल नंबर ऑफ इंटरमीडिएट्स, बस ऐसा दिया हुआ है। इंटरमीडिएट बताने, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। मैं क्या लिखूंगा, जहां से शुरू करते हैं वो रिएक्टेंट होता है, जहां खत्म करते हैं वो प्रोडक्ट होता है, ठीक है। पहला पीक आया, पीक क्या होते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। पीक क्या होता है, ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है। और जो ट्रफ है इसके रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के अलावा जो नीचे ट्रफ आ रहे हैं वो इंटरमीडिएट होते हैं, ठीक है। तो बता दो आंसर, सिंपल सा देख के बता दो कि कितना आसान है। तो टोटल नंबर ऑफ इंटरमीडिएट्स कितने, वन। मान लो ट्रांजिशन स्टेट पूछते तो क्या, आई प्लस वन। इंटरमीडिएट कितने, वन है, plus one, one plus one बचपन से टू, क्या बात है। ऐसे सवाल आते हैं, कितना आसान है भाई, है ना। समझ गए कहानी? तो ये थी आज की कहानी, टाइप ऑफ रिएक्शन समझाई मैंने आपको, और एक एडवांस लेवल का कॉन्सेप्ट समझाया आपको, एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम, ठीक है। ट्वेल्थ में बहुत काम आएगा। अभी इलेवेंथ में आपकी इच्छा है ये वाला छोड़ना है, छोड़ सकते हो, छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरा ये कहना है कि अभी से इसको पढ़ लोगे तो बारहवीं में दिक्कत नहीं आएगी आपके लिए, ठीक। बाकी सारी चीजें आपको अच्छे से करनी है, टाइप ऑफ रिएक्शन बढ़िया से करना, एनसीईआरटी के क्वेश्चन लगा लेना बहुत ध्यान से, है ना, ये ध्यान रखना। इस लेक्चर के बाद तुरंत एनसीईआरटी के सवाल बन जाने चाहिए आपसे, ठीक है। और ये इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल वाली सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, तो मस्ट है। इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल के बिना कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलो बेटा, तो ये कहानी थी। और हम जाते जाते एक बात कहना चाहते हैं, ये बात मेरे दिल में बहुत दिनों से थी, कहना चाह रहा था लेकिन कह नहीं पा रहा था।
आप लोग यहाँ पर आए, आपने हमसे electrophile nucleophile type of reaction पढ़ी, आप सभी लोगों को बड़ा वाला thank you. अरे ये तो बहुत बड़ा हो गया, थोड़ा छोटा है ना। आप सभी लोगों को बहुत बड़ा वाला thank you. हाँ दिख रहा है ना, वेरी गुड। ठीक है, तो हमारा type of reaction electrophile nucleophile का टॉपिक कवर हो गया। अब हम qualitative and quantitative analysis of organic compound करेंगे ताकि हमारा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कंप्लीट हो जाए। ठीक है, चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट टर्न पे, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।